EPS pension को लेकर बड़ी खबर। पच्चीस हजार रुपये की सैलरी लिमिट को लेकर बड़ा फैसला, नई पेंशन योजना पर विचार कर रही मोदी सरकार। उच्च स्तरीय समिति ने कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के तहत वेतन सीमा को मौजूदा पंद्रह हजार रुपये से बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपये प्रतिमाह करने की मांग की है। सरकार ने क्या जवाब दिया, देखिए रिपोर्ट।
EPS pension धारकों के लिए मोदी सरकार का बड़ा तोहफा नए साल लागू होने से पहले मोदी सरकार ने जारी कर दी। पेंशन धारकों के लिए नई पेंशन योजना को लेकर बड़ी घोषणा, जिसका फायदा लाखों पेंशन धारकों को मिलेगा। अब minimum pension higher pension medical भत्ते में बहुत बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। देखिए सरकार के द्वारा अभी अभी की जारी नई ताजा रिपोर्ट।
नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। EPS 95 पेंशन धारकों के लिए आ चुकी है बड़ी खुशखबरी। पेंशन पर सुप्रीम कोर्ट का अंतिम फैसला आपके लिए जारी हो चुका है। तो सुप्रीम कोर्ट ने आपकी पेंशन को लेकर कौन सा बड़ा अंतिम फैसला जारी कर दिया है, जिसे कि कैबिनेट की बैठक में सरकार का भी ऐलान जारी हो चुका है। तो आज के इस वीडियो के अंदर इसी के बारे में बात करेंगे कि आपकी पेंशन को लेकर कौन सा सुप्रीम कोर्ट ने अंतिम फैसला जारी कर दिया, जिसके बाद जो ईपीएस के पैंसठ लाख पेंशन धारक है और ओपीएस के जो उनकी बहाली को लेकर कर्मचारी मांग करे उनके लिए, साथ ही जो डीए का आपका मुद्दा है उसको लेकर आज सरकार ने बहुत बड़े प्रस्तावों को पारित किया है, उसके बारे में बात करेंगे, जिसका फायदा ईपीएस के पैंसठ लाख पेंशन धारक उनको मिलेगा और वर्तमान में जो केंद्रीय कर्मचारी है पेंशन से उन सभी को इसका होने वाला। तो क्या अंतिम फैसला सरकार ने जारी किया, तो उसके बारे में आज की इस वीडियो के अंदर विस्तार से आपको जानकारी बताएंगे। तो पहली तारीख आपके लिए क्या है, यानी कि जैसा कि इस रिपोर्ट के अनुसार अपडेट को देखें तो इसमें फाइनल तारीख 1 जनवरी 2024 बताई जा रही है, जिस दिन से आपको मिलेगी पेंशन में बढ़ोतरी। तो फाइनली क्या आपके लिए फिक्स तारीख हो चुकी है, जिसके बाद यानी कि पेंशन की राशि में आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, तो उसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही आपकी EPS pension जो मिनिमम एक हजार रुपये की मिलती है उसमें कितनी बढ़ोतरी को लेकर सहमति बनी है और सरकार का इसको लेकर स्पष्ट क्या फाइनली फैसला है, और साथ ही ओपीएस की बहाली को लेकर स्पष्ट क्या फैसला सरकार के द्वारा होने वाला है। तो आज के इस वीडियो के अंदर दोनों यानी कि जो आपकी प्रमुख मांगे है पेंशनर्स की, उन दोनों मांगों के बारे में यानी कि स्पष्ट सरकार के द्वारा क्या फैसला होने वाला है उसके बारे में विस्तार से जानेंगे और एक एक करके कंप्लीट जानकारी आपको बताएंगे, जिसका फायदा सभी पेंशन धारक है उनको मिलेगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दे, साथ ही अभी तक आपने इसी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही बेल आइकन देखेगा उसे भी दबा दे, ताकि ऐसी आपकी EPS pension, ओपीएस और केंद्रीय कर्मचारियों के डीए से जुड़ी ताजा महत्वपूर्ण अपडेट आपको इसी चैनल पर सबसे पहले सटीक जानकारी के साथ मिलेगी। तो चलिए जानते हैं कि आपकी पेंशन को लेकर आज कैबिनेट की बैठक से कौन सी बड़ी घोषणाएं हुई है और उसका फायदा आपको कैसे मिलेगा, कैसे आपको लेना होगा। तो पहली बड़ी खबर आ रही है जो EPS 95 पेंशन धारक है उनके लिए, जिनका कर्मचारियों का मूल वेतन पंद्रह हजार रुपये से अधिक है, जैसा कि उनके लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है, जिसको लेकर मोदी सरकार ने बहुत बड़ा उन्हें तोहफा दिया है। तो क्या तोहफा मोदी सरकार ने आपकी पेंशन को लेकर ऐलान किया जिसके बाद आपको मिलेगा?
अगर मान ले कि अगर आपकी जो वर्तमान में जो सैलरी है, एक्चुअली मूल वेतन है जिसका कर्मचारी का, जिसका पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक है वर्तमान में आपका, जिसका कम है उनके लिए तो योजना वैसे ही आपकी ईपीएस पेंशन में minimum pension एक हज़ार रुपये और अधिकतम पेंशन आपको सात हज़ार पाँच सौ रुपये मिल रही है। ये पहली बड़ी घोषणा उन यानी कि pensioners के लिए होने वाली है। और बाद में दूसरी घोषणा हुई है जिसके बारे में बात करेंगे, जो पैंसठ लाख ईपीएस के पेंशन धारक है जो एक हज़ार रुपये की पेंशन बढ़ाने को लेकर मांग करें उनके बारे में भी अपडेट आ चुकी है, वो भी जानेंगे। सबसे पहले ये अपडेट जाना बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसा कि अगर बात करें जिनका मूल वेतन पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक है, जिन कर्मचारियों के लिए वर्तमान में ईपीएफओ के पास ऐसा कोई भी विकल्प नहीं है कि जो पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक आय वाले अपनी आय के अनुसार यानी कि पेंशन ले पाए, यानी कि अपनी आय है उसके अनुसार जो पेंशन के लिए पैसे यानी कि जो कंट्रीब्यूशन कर सके और जिससे उन्हें ज़्यादा पेंशन मिले। तो अब इसको लेकर सरकार एक नया प्लान बनाने जा रही है। जैसा कि बात करें आपके पेंशन के नए प्लान की, तो इसके बारे में इस तरह की अपडेट होने वाली कि पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक बेसिक सैलरी वालों के लिए मोदी सरकार एक नई पेंशन योजना लाने पर विचार करिए। और संगठित क्षेत्र के जो पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक जिसका मूल वेतन है जो जिनको मिलता है और कर्मचारी पेंशन योजना EPS 95 pension के रूप में वो अभी तक अनिवार्य रूप से नहीं आते हैं, उनके लिए कर्मचारियों के लिए मोदी सरकार के द्वारा एक नई योजना लाने पर विचार किया जा रहा है, जो कि नए साल 2024 में आपकी लागू भी हो सकती है। इसको लेकर संसद के अंदर और कैबिनेट की बैठक के अंदर लंबी चर्चा चली है, लेकिन इस फैसले को बता दिया जाए कि अभी तक स्पष्ट तौर पर सहमति नहीं मिली है। सहमति जब मिलेगी तो आपका ये फैसला लागू हो जाएगा। यानी कि आज भी इस फैसले को लेकर चर्चा हुई थी, लेकिन अब आपको बता दें कि आपकी पेंशन को लेकर सहमति फाइनली तौर पर नहीं मिली है स्पष्ट तौर पर। और क्या आपकी इस यानी कि लिमिट बढ़ने के बाद क्या आपकी पेंशन नौ हज़ार प्लस डीए भी लागू हो सकती है, इसको लेकर भी अनुमान ऐसा किया जा रहा है। अगर आपकी लिमिट बढ़ेगी पेंशन की, जो वेतन सीमा की, जो आपका पंद्रह हज़ार रुपये, उसी जगह अगर लिमिट आपकी बढ़ करके पच्चीस हज़ार रुपये हो जाए तो वैसे ही आपकी जो minimum pension की राशि उसमें भी बढ़ोतरी होने वाली है, जो ज़्यादा पेंशन धारक है उनको भी आने का मौका मिलेगा। तो हाई कोर्ट को लेकर भी अब अभी वर्तमान में विचाराधीन फैसला है जिसको लेकर चर्चाएं चल रही है। अनुमान ऐसा है कि नए साल में आपको ये आपका लंबित फैसला है जिसको लेकर भी आपको स्पष्ट तौर पर फैसला पारित हो सकता है या फिर आपके लिए पेंशन को लेकर नई घोषणा भी हो सकती है। जो पैंसठ लाख पेंशन धारक है उन सभी के लिए यानी कि महत्वपूर्ण अपडेट होने वाली है। तो बाद में आपका अगर मा, आपका मासिक मूल वेतन को देखा जाए तो मासिक मूल वेतन की सीमा को पंद्रह हज़ार रुपये से बढ़ाकर के पच्चीस हज़ार रुपये करने की मांग हुई है, उस पर विचार विमर्श भी किया गया, लेकिन इस प्रस्ताव को स्पष्ट तौर पर अभी मंजूरी नहीं मिल पाई है। उद्योगों के अनुमान के अनुसार पेंशनों के वेतन बढ़ाने से यानी कि संगठित क्षेत्र के अंदर 50 लाख और कर्मचारी EPS 95 pension के दायरे में नहीं आ सकते। अगर आपकी लिमिट बढ़ती है तो 50 लाख और कर्मचारी आएंगे, पैंसठ लाख ईपीएस के वर्तमान में पेंशन धारक है, उनके अलावा 50 लाख और भी पेंशन धारक है। अगर आपकी लिमिट बढ़ती है तो इस पेंशन का यानी कि फायदा उठा पाएंगे, वो भी इस पेंशन से जुड़ पाएंगे। तो आपके लिए पहली बड़ी इस तरह की ईपीएस पेंशन को लेकर अपडेट आ रही है। तो संसद की तरफ से और कैबिनेट की बैठक से इस फैसले को लेकर चर्चाएं जारी है, लेकिन अभी पूरी तरह से यानी कि पूर्ण रूप से सहमति से नहीं मिली है। और ओपीएस को लेकर भी चर्चाएं जारी है। आपको बता दें कि फाइनली तारीख अभी तक कोई भी एक जनवरी निश्चित नहीं की गई है। आपको क्या एक जनवरी से पेंशन में बढ़ोतरी मिलेगी, इस तरह की मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अपडेट आ रही है, लेकिन फिक्स कंफर्म डेट अभी तक आपके लिए जारी नहीं हुई है।
अगर pensioners की प्रमुख मांगों को देखें तो EPS 95 pensioners की जो प्रमुख मांग है, जिसको लेकर ईपीएस pension धारक मांग करें, उनकी यही मांग है कि ईपीएस की pension भोगियों की न्यूनतम pension एक हज़ार रुपये की मिलती है, जो अधिकतम अब वर्तमान में सात हज़ार पाँच सौ रुपये मिलती है। जो न्यूनतम pension एक हज़ार रुपये की मिलती है उसे अधिकतम pension के बराबर लागू किया जाए, यानी कि सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए प्रति माह उन्हें pension मिनिमम मिले, जो कि अभी वर्तमान में आपको अधिकतम मिल रही है। और pensioners को सुप्रीम कोर्ट के आदेश अनुसार हायर pension का भी लाभ दिया जाए, उच्च pension का आपको लाभ मिलना चाहिए। साथ ही pensioners और उसके परिवार को फ्री में मेडिकल की सुविधा दी जाए और जिन pensioners को इस योजना में अभी तक शामिल नहीं किया है उन्हें भी शामिल करने के लिए प्लान बनाया। जैसा कि आपकी पंद्रह हजार रुपये की सैलरी लिमिट को बढ़ा करके पच्चीस हजार रुपये किया जाता है, तो ज्यादा कर्मचारी जो पचास लाख और कर्मचारी जो संगठित क्षेत्र के अंदर है वो भी इस pension का लाभ उठा पाएंगे। तो इस तरह की आपकी चार सूत्रीय मांगे हैं जिनको लेकर अभी तक विचार किया जा रहा है, लेकिन पूर्ण रूप से इसे सहमति अभी तक नहीं दी गई। अब बात करते हैं कि आपकी ओल्ड pension को लेकर क्या अपडेट होने वाली, क्या 2024 से फिर से आपकी ओल्ड pension लागू हो सकती है। अगर देखा जाए आपकी पुरानी pension स्कीम को लेकर केंद्रीय कर्मचारियों के लिए अच्छी खुशखबरी बताई जा रही है। साल 2024 से फिर से लागू हो सकती है पुरानी pension. फिलहाल चार या पांच राज्यों में जो विधानसभा चुनाव हुए, जिसमें से बीजेपी सरकार ने करीबन तीन सीटों पर जीत हासिल की है, जिसके बाद बीजेपी 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दे सकती है। इस तरह का यानी कि अपडेट आपके लिए आ रहा है। सूत्रों ने बताया कि जानकारी के मुताबिक 2024 में बीजेपी केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दे सकती है, क्योंकि केंद्रीय कर्मचारियों की एक बड़ी संख्या है जिसको लेकर यानी कि जो pension धारक वो मांग कर रहे हैं कि सरकार उनकी ओपीएस की बहाली करे, 2004 से बंद ओपीएस को फिर से बहाल किया जाए। लेकिन केंद्र सरकार ने अभी स्पष्ट तौर पर कि आपकी ओपीएस बहाल किया जाएगा, इस तरह का कोई भी निर्णय नहीं लिया है। आपकी एनपीएस संशोधन को लेकर जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार दावे किए जा रहे हैं, जिसमें कि एनपीएस संशोधन को लेकर पूर्ण रूप से स्पष्ट सरकार के द्वारा वो भी नहीं कहा गया है। अभी सरकारी कर्मचारी अगर आप हैं तो पुरानी यानी कि pension की बहाली की आपकी मांग है और pension भोगी यह खबर उन सभी को जाना बहुत ही यानी कि जरूरी है। सरकारी योजना का ही अपडेट भेजती रहती है, जिसमें कि आपको बताना यानी कि आपके लिए जाना आप सभी को बहुत ही जरूरी है। तो आपको बता दें कि कर्मचारियों के हित में पुरानी यानी कि फैसला उसे हटा करके यानी कि क्या अब नया pension है उसको वापस ही रखा जाएगा। 2024 में आपकी पुरानी pension बंद हुई थी, क्या उसको फिर से लागू करने का सरकार के द्वारा क्या प्लान होने वाला है? लेकिन रिटायरमेंट के बाद कम pension आपको एनपीएस में मिलती है। pensioners का ये दावा कि सरकार उन्हें ओपीएस पर से बहाल करके उन्हें ज़्यादा pension का फायदा दे। वैसे कि बुढ़ापे में जो आपकी pension एक मददगार यानी कि सहायता होती है, जिसके अनुसार pension धारक वो अपना जीवन यापन कर पाता है। और जो पुरानी pension है जिसमें आपको यानी कि कोई भी योगदान करने की नहीं जरूरत होती, जिसमें कि आपको बिना योगदान किए आपकी मूल वेतन की आधी pension मिलती है। लेकिन एनपीएस में ऐसा सिस्टम है कि आपको दस फीसदी का योगदान भी करना पड़ता है, फिर भी आपको बाजार आधारित जो pension मिलती है, जिसमें आपको कम ज्यादा भी pension मिलती है, न तो आपको जीपीएफ की सुविधा भी मिलती है। और पुरानी pension हटने के बाद केंद्रीय कर्मचारी लगातार अपना प्रदर्शन कर रहे हैं और सरकार से पुरानी pension स्कीम लागू करने की गुहार लगा रहे हैं, जिसका सीधा फायदा केंद्रीय कर्मचारियों को मिलेगा। इस पर लगातार पुरानी pension के लिए रिटायरमेंट के साथ साथ ही pension के तौर पर पैसा भी जो मिल रहा है, जो एनपीएस में कम मिल रहा है, जैसे कि एक हज़ार, दो हज़ार, पंद्रह सौ, यानी कि इतनी आपको राशि एनपीएस के अंदर ज्यादातर कर्मचारियों को मिलती है, जिसमें कि बीजेपी ने करीबन तीन सीटों पर जीत हासिल की है। जिसके बाद बीजेपी सरकार क्या लोकसभा चुनाव 2024 के आम चुनाव से पहले कर्मचारियों को क्या बड़ा तोहफा दे सकती है। सूत्रों ने बताया कि जानकारी के मुताबिक 2024 में बीजेपी केंद्रीय कर्मचारियों को तोहफा दे सकती है। केंद्रीय कर्मचारियों की मांग है वो भी बढ़ती जा रही है। फ़िलहाल स्पष्ट आपकी पेंशन को लेकर ओपीएस की बार लगाने को लेकर कोई भी फैसला अभी तक बीजेपी सरकार ने कोई भी नहीं जारी किया है, ना कोई केंद्र सरकार ने आपकी पेंशन को लेकर सहमति जारी की है। अनुमान ऐसा किया जा रहा है कि नए साल 2024 में आपकी पेंशन को लेकर एक बार फिर से नई सुनवाई भी हो सकती है, लेकिन क्लियर तौर पर यह भी नहीं कहा जाएगा कि 2024 में ही आपको पेंशन में बढ़ोतरी मिलेगी। अभी ये अनुमान के अनुसार जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अपडेट आ रही है जिसमें ऐसा दावा किया जा रहा है, लेकिन केंद्र सरकार ने अभी तक कोई भी स्पष्ट तौर पर आपकी पेंशन ओपीएस को बहाल करने को लेकर ऐलान नहीं जारी किया है। तो आपको बता दें कि आपकी इस तरह की आपकी ईपीएस ओपीएस को लेकर अपडेट होने वाली, तो ऐसी और भी ताज़ा नई अपडेट आप रोजाना पाना चाहते हैं तो चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करके रख दे ताकि नई वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलती रहे। तो एक और ऐसी नई वीडियो के साथ में मिलेंगे।